Hello everyone, feel free to code के इस वीडियो में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम पढ़ेंगे ranges of data type. Okay, so data type की रेंज क्या होती है उसके बारे में पढ़ेंगे। लास्ट वीडियो में हमने कवर किया था कि डेटा टाइप्स क्या होते हैं, ठीक है, कितने प्रकार के डेटा टाइप्स हैं java में। सो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए Feel Free To Code का। टेलीग्राम सर्च कीजिए Feel Free To Code और टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, जहाँ पर आपको इस लेक्चर की पीडीएफ मिल जाएगी। स्टार्ट करते हैं Ranges Of Data type. सबसे पहले रेंज क्या होती है डेटा टाइप्स की वो देखते हैं। तो capacity of data type, capacity का मतलब क्या है कि जैसे कि मैंने लास्ट वीडियो में आपको दिखाया था कि यहाँ पर हमारे पास, ठीक है, ये वाटर टैंक था, ठीक है, तो वाटर टैंक हमारे पास बड़ा था, छोटा था, फिर उससे छोटा था। तो मैंने आपको बताया था कि ये हज़ार लीटर का टैंक है, ये पाँच सौ लीटर का टैंक है और ये ढाई सौ लीटर का टैंक है। तो मैं इसको कह रहा हूँ कैपेसिटी ऑफ the tank, ठीक है। तो वैसे ही है कैपेसिटी ऑफ डेटा टाइप। तो मेरे पास अगर डेटा टाइप है जिसमें मैं कोई भी डेटा रखता हूँ, कोई भी नंबर रखता हूँ, ठीक है, या कोई भी कैरेक्टर यहाँ पर स्टोर करता हूँ, तो उसकी रेंज होती है कि आप कितने से लेके कितने तक का कैरेक्टर यहाँ पर, कहाँ से लेके कहाँ तक का नंबर आप इसमें स्टोर कर सकते हैं। तो मेरे पास अगर एक नंबर है यहाँ पर वन से लेके मैं इस कैरेक्टर इसमें वन से लेके हंड्रेड तक का नंबर रख सकता हूँ, या फिर मैं इसमें हंड्रेड से लेकर टू हंड्रेड तक का नंबर रख सकता हूँ। तो मैं इसमें से कौन सा नंबर कहाँ से कहाँ तक की रेंज का नंबर मैं इस पर रख सकता हूँ, इसको मैं कहता हूँ the capacity of data type, ठीक है। तो हर एक डेटा टाइप की अलग अलग कैपेसिटी होती है डेटा को होल्ड करने की, ठीक है। सो देखते हैं वो आ, इसको हम कैसे कैलकुलेट करते हैं, डेटा टाइप की जो रेंज है उसको कैसे कैलकुलेट करते हैं और कौन से डेटा टाइप में हम कहाँ से कहाँ तक की रेंज का जो नंबर है उसको स्टोर कर सकते हैं। सो फॉर एग्जांपल आप यहाँ पे देखोगे, यहाँ पर मैंने क्या लिया है, ये टू बिट जो डेटा टाइप है, मतलब डेटा टाइप नहीं है, मैं कहूँगा इसको टू बिट का मेरे पास स्टोर स्पेस है, ठीक है। सो यहाँ पर मेमोरी में मेरे पास टू बिट है, पहला बिट ये है, दूसरा बिट ये है, तो मैं केवल जीरो और वन इसमें स्टोर कर सकता हूँ, ये बाइनरी बिट्स हैं। सो, मेरे पास अगर दो हैं तो मैं इसमें क्या क्या स्टोर कर सकता हूँ, मैं इसमें जीरो कर सकता हूँ और दूसरे में भी जीरो कर दिया, तो मैंने पहले में अगर जीरो किया और दूसरे में मैंने वन किया ना, पहले में मैंने वन किया, दूसरे में जीरो किया और मैंने दोनों में वन वन स्टोर कर दिया। इस तरह से मेरे पास कितने कॉम्बिनेशन बने, तो मेरे पास टोटल चार कॉम्बिनेशन बने, ठीक है। तो मैं टू बिट का अगर मेरे पास स्पेस है, टू बिट मेमोरी है मेरे पास, उस टू बिट मेमोरी में मैं टोटल चार नंबर्स को स्टोर कर सकता हूँ। तो ये एक नंबर है जीरो, इसको कहेंगे वन, इसको कहेंगे टू, इसको कहेंगे थ्री। तो टोटल इस तरह से मैंने चार नंबर को स्टोर किया टू बिट के मेमोरी स्पेस में, ठीक है। तो यहाँ पर टोटल चार है तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ चार। लेकिन जब हम इंटीजर्स की बात करते हैं, कोई भी नंबर है तो उसमें दो प्रकार के नंबर होते हैं, एक होता है माइनस में, दूसरा होता है प्लस में। तो मेरे पास दो टाइप के नंबर हैं, प्लस नंबर और माइनस नंबर। तो अगर मैं इस चार नंबर्स में यहाँ पर प्लस और माइनस दोनों स्टोर करना चाहता हूँ तो मेरे पास टोटल नंबर चार है, तो मैं कितने कर सकता हूँ। मैं यहाँ पर ऐसा कर लूँ कि दो मैं यहाँ पर माइनस में कर लूँ नंबर, दो नंबर मैं यहाँ पर प्लस में स्टोर कर सकता हूँ, ठीक है, दो नंबर प्लस में स्टोर कर सकता हूँ। तो इस तरह से अगर मैं इसको डिवाइड करूँ तो ये ज़ीरो और वन है, यहाँ ज़ीरो वन टू थ्री, इस तरह से नंबर हमारे पास टोटल चार। तो यहाँ से टू और थ्री नहीं रहेगा। अब अब क्या होगा, मेरे पास दो दो नंबर मैं दो प्लस के दो माइनस के स्टोर कर रहा हूँ। सो मैं इसमें ऐसा करूँगा कि यहाँ पर मैं माइनस टू स्टोर कर लूँ, then minus one, और पॉजिटिव नंबर्स में मैं यहाँ पर जीरो और वन को स्टोर कर लूँ, ठीक है। तो इस तरह से मेरे पास चार नंबर्स अभी भी मैं स्टोर कर पा रहा हूँ, लेकिन मैंने माइनस भी स्टोर किया, प्लस भी स्टोर किया, लेकिन टोटल नंबर ऑफ जो टोटल नंबर्स है मेरे पास वो है चार, ठीक है। तो चार नंबर्स मैं यहाँ पे स्टोर कर सकता हूँ। तो ना आप देखते हैं कि जो दूसरे डेटा टाइप्स हैं उसमें हम इसको कैसे अप्लाई करेंगे और उसका क्या रूल हो सकता है कि हम इसको कैसे यहाँ पर एक फार्मूला क्रिएट कर सकते हैं मैं डायरेक्ट नंबर निकालने। तो मैं इस तरह से हमेशा तो करूँगा नहीं फिल कर करके, तो मेरे पास एक फार्मूला यहाँ पर क्रिएट होगा, सो मैं उसको आपको यहाँ पर दिखाता हूँ, ठीक है। मैं इसको यहाँ से सबसे पहले इरेज कर देते हैं ऑल लिंक्स, एंड then यहाँ पर मेरे पास कितने थे, टू बिट्स थे टोटल। तो टू बिट में मैंने कितने स्टोर किए नंबर, चार नंबर स्टोर किए। तो सबसे पहले तो ये चार नंबर्स कैसे आए मेरे पास, तो मैं क्या कर सकता हूँ, जितने मेरे पास नंबर ऑफ बिट्स हैं, मेरे पास टोटल बिट्स है टू, और आ, इन टोटल बिट्स में, ठीक है, तो मेरे पास कितने बिट हैं, दो बिट हैं, मतलब कि एक जीरो और एक one, number of binary bits दो हैं, तो यहाँ पर मैंने कहा टू। Now मेरे पास मेमोरी स्पेस कितने हैं, तो मेरे पास एक दो, तो मेरे पास दो हैं, तो उसकी पावर टू करूँगा तो मेरे पास क्या आ जाएगा यहाँ पर कि फोर। अगर मेरे पास तीन बिट का स्पेस होता, ये तीन बिट का स्पेस है, तो मेरे पास टोटल बिट्स कितनी है, बाइनरी बिट्स टू, और नंबर ऑफ कॉल स्पेसेस कितने हैं मेरे पास थ्री, तो इस तरह से मैंने यहाँ पर निकाला एट। तो अगर मेरे पास तीन बिट का स्पेस है तो मैं उसमें आठ नंबर यहाँ पर रख सकता हूँ, अगर दो बिट का स्पेस है तो मैं उसमें चार नंबर रख सकता हूँ। इसी तरह से अगर मैं आठ बिट की बात करूँ तो आठ बिट का अगर मेरे पास स्पेस है, इस तरह से आठ बिट है, तो उसमें मैं कितना कर सकता हूँ, टू पावर एट। ओके, तो टू पावर एट कितना हो जाएगा यहाँ पर, two power eight is equal to two fifty six, तो दो सौ छप्पन नंबर से यहाँ पर स्टोर कर सकता हूँ। लेकिन वही बात है कि हमारे पास plus V E plus minus V, positive और नेगेटिव दोनों नंबर रखना है, तो उसकी मैं क्या रेंज क्रिएट कर सकता हूँ। तो इसके लिए यहाँ पर मैं एक फार्मूला यहाँ पर बताता हूँ आपको कि जो बाइनरी बिट्स हैं आपके पास टोटल कितनी बिट्स हैं, दो, तो मैंने कहा दो, और कितने स्पेस है मेरे पास यहाँ पर टोटल, तो मेरे पास जो स्पेस है वो दो, तो यहाँ पर मैं कहूँगा टू माइनस वन, ठीक है। ये यहाँ से लेके आप ज़ीरो और ज़ीरो से लेके आप कर सकते हो टू पावर जितने भी आपके पास नंबर ऑफ स्पेसेस हैं, तो यहाँ पर दो हैं, तो दो और इसमें से माइनस वन, तो ये आपकी रेंज हो जाएगी, ठीक है। तो अगर मैं इसे कैलकुलेट करूँ फॉर टू बिट के लिए, तो मेरे पास दो बिट है यहाँ पे, तो मैं इसको कैलकुलेट करता हूँ तो यहाँ पर जाएगा दो पावर एक, तो यहाँ पर जाएगा दो, दो से लेके जीरो तक, और यहाँ पर ही माइनस रहेगा, तो माइनस टू से जीरो, एंड then अगर मैं इसको कैलकुलेट करता हूँ two power four, two power two zero four minus one, तो इसका वैल्यू जाएगा थ्री यहाँ पर, ओके सॉरी, तो यहाँ पर आएगा ये माइनस वन, तो अगर मैं इसको कैलकुलेट करूँगा तो one two power one is equal to two minus one, तो यहाँ पर आ गया वन, तो यहाँ पर आ जाएगा वन, तो माइनस टू से लेके मैं पॉजिटिव वन तक नंबर जो है स्टोर कर सकता हूँ, ठीक है। सो ये आ गया टू बिट के लिए। Now calculate करते हैं यहाँ पर हम एट बिट के लिए अगर, ठीक है, तो एट बिट के लिए कैसे कैलकुलेट करेंगे, इसको रेज कर देता हूँ मैं। नाउ मेरे पास अगर एट बिट्स हैं तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, मेरे पास यहाँ पर टोटल एट बिट्स हैं, ठीक है। सो, मेरे पास नंबर ऑफ बिट्स कितने हैं, नंबर ऑफ स्पेस कितने हैं, टोटल ब्लॉक्स मेरे पास एट हैं, और जो बाइनरी बिट्स हैं मेरे पास जीरो और वन टोटल टू हैं, ठीक है। तो ये हो गया मेरे पास टोटल बिट्स और ये हो गया मेरे पास जो स्पेस है मेमोरी में। तो इसके लिए मैं कैसे यहाँ पर कैलकुलेट करूँगा, तो मैंने कहा two power eight minus one then two zero two two power eight minus one और माइनस वन यहाँ पर, तो उसको मैं कैलकुलेट करता हूँ two power seven, okay two power seven आ जाएगा, two power seven two zero to two power seven minus one, तो two power seven minus one, इसको आप कैलकुलेट करोगे तो जो भी जो रिजल्ट आएगा वो हो जाएगा एट बिट स्पेस में आप कितने नंबर्स यहाँ पर कहाँ से कहाँ तक की रेंज का नंबर स्टोर कर सकते हो। तो नेक्स्ट स्लाइड में इसको और डिटेल में देखते हैं। यहाँ पर ये फॉर्मूला लिखा हुआ है कि टोटल बिट्स जितने भी हैं minus one to zero to two power total bits minus one, इस तरह से आप इसको कैलकुलेट कर सकते हो, ठीक है। सो आगे जो देखेंगे कि किस डेटा टाइप के लिए यहाँ पर कितना स्पेस, कितने नंबर्स आप उसमें स्टोर कर सकते हो। तो यहाँ पर लिस्ट दी गई है बाइट की, तो बाइट में आप कितना कर सकते हो one twenty eight to one twenty seven. Okay, so ये कैसे आया हुआ है, सेम फार्मूला को यहाँ पर हम अगर यूज़ करेंगे तो क्या हो जाएगा, टू पावर टोटल बिट्स कितने पावर हैं मेरे पास, जो बाइट डेटा टाइप है उसमें टोटल होती है eight bit. Okay, eight bit जो कि स्टोर करता है साइंड टूस कॉम्प्लीमेंट। साइंड मतलब हम इसमें कोई प्लस माइनस वैल्यू स्टोर करते हैं। तो two power total bits eight minus one two zero two two power eight minus one और माइनस वन। तो उसको मैं अगर कैलकुलेट करता हूँ तो ये हो जाएगा two power seven two zero to two power seven minus one. तो टू पावर सेवन होता है वन ट्वेंटी एट से लेके हम जीरो तक का स्टोर कर सकते हैं, और यहाँ पर जाएगा one twenty eight minus one, so one twenty seven. तो यहाँ पर आपको माइनस लगाना है। ओके, सो ये यहाँ पर माइनस आएगा। ओके, सो माइनस से लेके ये प्लस तक का वैल्यू, तो मैं minus twenty one twenty eight से लेके जीरो तक और जीरो से लेके वन ट्वेंटी सेवन तक इतने नंबर स्टोर कर सकता हूँ। तो मैं टोटल नंबर काउंट करूँगा तो ये हो जाएंगे टू फिफ्टी सिक्स। ओके, जो कि टू पावर एट होता है। तो यहाँ पर वन ट्वेंटी सेवन क्यों, क्योंकि वन से लेके वन ट्वेंटी सेवन तक और ये एक नंबर ये भी इसमें आ गया, तो जीरो खुद एक नंबर है तो ये इसमें काउंट हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से मैं two fifty six numbers total store कर सकता हूँ बाइट में। इस तरह से शॉर्ट की बात करें तो शॉर्ट होता है हमारा टू बाइट का, जो कि सिक्सटीन बिट का इसमें स्पेस है। तो इसके लिए मैं कैलकुलेट करूँगा तो two power fifteen to zero to two power fifteen minus one अगर आप कैलकुलेट करोगे तो आपको ये रेंज यहाँ पे मिल जाएगी। इसी तरह से इंटीजर की बात करेंगे तो इंटीजर एट बिट का होता है, थर्टी टू, थर्टी टू बहुत बड़ा नंबर है, तो टू पावर थर्टी वन हो जाएगा यहाँ पर, two two power thirty one minus one को आप कैलकुलेट करोगे तो ये आपको रिजल्ट मिलेगा। इसी तरह से लॉन्ग के लिए, फ्लोट के लिए और डबल के लिए आप कैलकुलेट कर सकते हो। कैरेक्टर में हम zero two six five five thirty five तक का कोई भी नंबर स्टोर कर सकते हैं, जो कि एक प्रॉपर एक यूनिक कोड को रिप्रेजेंट करता है। तो उसका जो यूनिक कोड जो भी कैरेक्टर होता है वो हमको शो होता है, वो भी स्टोर हो जाता है उसमें, ठीक है। तो जो जीरो का जो यूनिक कोड है वो slash unique code zero zero zero, okay, ये स्टार्टिंग कैरेक्टर होता है, कैरेक्टर जो लिस्ट है उसका। ओके, सो ये हमने यहाँ पर देखा Ranges Of Data Types. तो आपको I hope समझ में आया होगा कि किस डेटा टाइप की जो रेंज को हम कैलकुलेट कैसे करते हैं यहाँ पर। तो अब आ, जो आगे का चैप्टर है वो इसकी रेंज पे डिपेंडेंट है। ओके, सो नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे उसको। Okay, so thanks for watching this video and Telegram channel को ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर आपको इस लेक्चर की पी डी एफ मिल जाएगी।